NEXT9NEWS में आपका स्वागत है। 2024 के लोकसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज होते ही सत्तारूढ़ दल भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में वार पलटवार का दौर भी तेजी पकड़ता नजर आ रहा है। एक तरफ जहां उत्तर प्रदेश में अमेठी सीट से 2019 के लोकसभा चुनाव में rahul gandhi को हार का सामना करना पड़ा था, तो अब दोबारा से कांग्रेस सीट वहां से rahul gandhi को फिर चुनाव लड़वाना चाहती है। यानी कि आने वाली वक्त में कांग्रेस पार्टी फिर से एक बार भारतीय जनता पार्टी से दो दो हाथ करने को तैयार नजर आ रही है। rahul gandhi से यहां पर जीत की उम्मीदें की जा रही हैं। आपको बता दें, rahul gandhi ने 2019 के लोकसभा चुनाव में 2 सीटों से चुनाव लड़ा था, जिसमें उन्हें उत्तर प्रदेश की अमेठी सीट से हार का सामना करना पड़ा, तो दूसरी तरफ rahul gandhi को केरल की वायनाड सीट से जीत मिली थी। लेकिन अब smriti irani, जिन्होंने 2019 में अमेठी सीट से जीत हासिल की थी, क्या कुछ कहा उन्होंने rahul gandhi को लेकर के और 2019 के नतीजों को दोहराने के लिए, सुनिए जरा।
एक मिनट, मोबाइल गिर गया किसी का।
मुझे इस बात की खुशी है कि जयराम रमेश जी ने मेरी चुनौती को स्वीकार किया है कि rahul gandhi बिना अखिलेश जी के, बिना मायावती जी के अमेठी का चुनाव लड़ने को तैयार हैं। मैं चाहूँगी कि जयराम रमेश ने जो प्रस्ताव मेरे उद्बोधन के बाद दिया है उसको आज ही सीईसी उनकी जारी कर दे। मैं भारतीय जनता पार्टी की सामान्य कार्यकर्ता होने के नाते इस चुनौती का स्वागत करती हूँ। पुनः कहती हूँ, चूँकि जयराम रमेश जी ने कहा है कि हमारी चुनौती को स्वीकार करने के लिए rahul gandhi तैयार हैं, तो आज हम सबको, अमेठी के कार्यकर्ताओं को बेसब्री से इंतज़ार रहेगा कि rahul gandhi जी आज सीईसी के माध्यम से ये घोषणा करा दें, क्योंकि जयराम रमेश जी ने ये हिदायत दी है कि बिना अखिलेश जी के, बिना मायावती जी के, अकेले अपने दम पे rahul gandhi बिना वायनाड गए अमेठी से चुनाव लड़ेंगे। जयराम रमेश जी को बहुत बहुत अभिनंदन कि उन्होंने rahul gandhi के कैंडिडेचर को अमेठी से घोषित कर दिया है, बिना अखिलेश जी के, बिना मायावती जी के और बिना वायनाड गए।
गठबंधन।
आपने सुना, यहाँ पर smriti irani ये कहती हुई नजर आ रही हैं कि rahul gandhi बिना सपा और बिना बसपा के सहयोग के, उनको मैं चुनौती देती हूं कि फिर से वो लोकसभा का चुनाव मेरे खिलाफ लड़ें और जीत कर दिखाएं। अब इस चुनौती पर कितनी खरी उतर पाएगी यहाँ पर कांग्रेस पार्टी, ये देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है। फिलहाल इस खबर में इतना ही।